एक जंगल में टूनी अपने दो बच्चों के साथ रहती है। बच्चों, मैं खाना लेने जा रही हूँ, तुम घर के अंदर ही रहना और बाहर मत निकलना। ठीक है मम्मा। फिर टूनी खाना लेने चली जाती है और जब टूनी खाना लेकर लौट रही होती है तो उसे एक आवाज़ सुनाई देती है।
चिड़िया, अरे ओ चिड़िया, प्लीज़ मेरी मदद करो चिड़िया।
फिर टूनी उस पेड़ के पास जाती है। क्या हुआ पेड़ भाई? चिड़िया, क्या तुम मेरे अंदर थोड़ा सा पानी डाल सकती हो? नहीं तो मैं मर जाऊंगा। अरे पेड़ भाई, आप तो बिल्कुल ही सूख गए हो, पर कोई बात नहीं, मैं अभी पानी डाल देती हूँ। फिर टूनी पास की नदी पर जाती है और पानी लेकर आती है और पेड़ की जड़ों में डाल देती है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया चिड़िया। कोई बात नहीं पेड़ भाई। फिर टूनी वहाँ से चली जाती है और बच्चों को खाना खिलाती है। मम्मा, बारिश का मौसम आने वाला है और हमारा घर तो बहुत ही कमज़ोर है, हमें नया घर बनाना पड़ेगा। हाँ बेटा, तुम सही कह रहे हो। फिर वो अपने लिए एक नया और मजबूत सा घर बनाते हैं। थोड़े दिन बाद बारिश शुरू हो जाती है। बारिश में भीगता हुआ एक कौवा वहाँ आ जाता है।
अरे ये घर किसने बनाया है? कल तो ये घर यहाँ नहीं था, आज अचानक से देखता हूँ कौन है। अरे ये यहाँ घर किसने बनाया है? ये मेरा पेड़ है। कौन है अंदर? बाहर निकलो।
अरे कौन हो भाई और इतनी ज़ोर से क्यों चिल्ला रहे हो?
ओ तो तुम हो टूनी, बाहर निकलो मेरे घर से।
अरे ये घर तो मैंने बनाया है बहुत मुश्किल से, और ये घर तुम्हारा नहीं मेरा है, तुम जाओ यहाँ से।
ये पेड़ मेरा है, मैं बरसों से यहाँ रह रहा हूँ, समझी?
इस जंगल में जो भी है वो हम सब पक्षियों का है, समझे? तुम कोई राजा नहीं हो यहाँ के, भागो यहाँ से। फिर टूनी अंदर चली जाती है और कौवे को बहुत गुस्सा आता है।
तुझे तो मैं बताता हूँ छोटी चिड़िया, खुद को बहुत ज़्यादा समझती है ना तू।
फिर कौवा वहीं पत्तों में छिपकर टूनी के बाहर जाने का इंतज़ार करता है। अगली सुबह बारिश रुक जाती है और टूनी खाना लेने के लिए जाती है और पीछे से कालू कौवा टूनी के घर के अंदर घुस जाता है और बारिश फिर से शुरू हो जाती है। अरे आप कौन हो अंकल और हमारे घर में क्या कर रहे हो?
अरे ओ चिड़िया के बच्चे, ये घर मेरा है, समझा? और तुम दोनों निकलो यहाँ से।
अरे अंकल, ये घर तो हमने बहुत मेहनत से बनाया है, ये घर आपका कैसे हुआ?
ज़्यादा ज़ुबान नहीं लड़ाओ मुझसे, भागो यहाँ से।
पर अंकल, हम इतनी बारिश में कहाँ जाएँगे? हमारी मम्मा को आ जाने दो, फिर हम चले जाएँगे। फिर कौवा उन बच्चों को घर से बाहर निकाल देता है और खुद आराम से खा पी कर सो जाता है। थोड़ी देर बाद टूनी घर पर आती है। अरे बच्चों, तुम बाहर क्या कर रहे हो इतनी बारिश में? मैंने मना किया था ना तुम्हें बाहर निकलने के लिए। मम्मा, अंदर एक गंदा सा कौवा अंकल घुस गया है, उसने हमें ज़बरदस्ती बाहर निकाल दिया है। अरे ओ कौवे, ये मेरा घर है, बाहर निकल यहाँ से।
कौन सा घर? अब ये घर मेरा है, भाग यहाँ से, आई बड़ी घर वाली।
हे भगवान, मैं इतनी बारिश में बच्चों को लेके कहाँ जाऊँ? मम्मा, अब हम इतनी बारिश में कहाँ जाएँगे? घबराओ नहीं बच्चों, तुम चलो मेरे साथ। फिर टूनी अपने बच्चों को लेकर इधर उधर भटक रही होती है कि वो पेड़ टूनी को देख लेता है और आवाज़ लगाता है।
चिड़िया, अरे ओ चिड़िया।
आवाज़ सुनकर टूनी उस पेड़ के पास आती है। अरे पेड़ भाई, आप तो बहुत हरे हो गए हो।
हाँ चिड़िया, पर तुम यहाँ इतनी बारिश में क्यों भटक रही हो?
क्या बताऊँ पेड़ भाई, उस दुष्ट कौवे ने मेरे घर पर कब्जा कर लिया है और हमें घर से बाहर निकाल दिया। अब समझ नहीं आ रहा मैं इतने छोटे बच्चों को लेके कहाँ जाऊँ।
अच्छा तो ये बात है, रुको मैं अभी तुम्हारे रहने का बंदोबस्त करता हूँ।
फिर पेड़ टूनी के लिए एक जादुई घर बना देता है।
टूनी, ये घर तुम्हारे लिए है और ये एक जादुई घर है, तुम्हें इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया पेड़ भाई।
जल्दी जाओ टूनी, तुम अपने बच्चों को लेकर अंदर चली जाओ, वरना तुम्हारे बच्चे बीमार हो जाएंगे।
फिर टूनी घर के अंदर चली जाती है। इधर कौवा आराम से सो रहा होता है, तभी उसका दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजने लगता है।
अरे घर के अंदर कौन है? दरवाजा खोलो। अरे बाप रे, ये चील कहाँ से आ गई? अगर मैंने दरवाज़ा ना खोला तो ये तो घर ही तोड़ देगी।
फिर कौवा दरवाज़ा खोल देता है और चील अंदर आ जाती है।
तुझे पता नहीं मैं बाहर बारिश में भीग रही हूँ और तूने दरवाज़ा खोलने में इतना टाइम क्यों लगाया? माफ़ कर दो चील भाई, वो मुझे ना नींद आ रखी थी तो मुझे सुनाई नहीं दिया। ठीक है, कोई बात नहीं। बारिश की वजह से मुझे जुकाम हो गया है, चल मेरे लिए चाय बना के दे। कौन, मैं और चाय? क्यों, कोई दिक्कत है तुझे चाय बनाने में? अगर जिंदा रहना है तो चाय बना के ले आ फटाफट, नहीं तो फिर मैं इंतजाम कर देता हूँ तेरा। अरे नहीं नहीं चील भाई, अभी लाया।
फिर कौवा चील के लिए चाय और नाश्ता लेकर आता है। फिर चील चाय पी लेता है।
कौवे, चल अब भाग यहाँ से। इतनी बारिश में मैं कहाँ जाऊँगा चील भाई? वो मुझे नहीं पता, जहाँ जाना है जा, वरना मैं तुझे अभी खा जाऊंगा। अरे नहीं नहीं चील भाई, अभी जाता हूँ।
फिर कौवा वहाँ से बाहर चला जाता है और बारिश में भीगता रहता है और बीमार पड़ जाता है। इधर टूनी खुशी से अपने बच्चों के साथ रहती है और जादुई घर से अच्छे अच्छे पकवान बनाकर खाती रहती है। तो प्यारे बच्चों, अगर हम किसी के साथ गलत करेंगे तो हमारे साथ भी गलत ही होगा।